मगर अहम फ़िक्रात। अगर आप इसी तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हैं तो हमारे चैनल Ibrahim Tv english को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन के बटन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस न कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का लेसन। फर्स्ट सेंटेंस है हमारे पास, He backed out. He backed out. वो मुकर गया। वो मुकर गया। बैक्ड का मतलब होता है मुकर, मुकरना। He backed out. वो मुकर गया। वो मुकर गया। Put out the candle. Put out the candle. मोमबत्ती बुझा दो। मोमबत्ती बुझा दो। कैंडल को कहते हैं मोमबत्ती। मोमबत्ती। Put out the candle. Put out the candle. मोमबत्ती बुझा दो। It has a feel of its own. It has a feel of its own. उसका अपना ही मज़ा है। उसका अपना ही मज़ा है। फील कहते हैं महसूस करने को। फील का मतलब होता है महसूस करना या महसूस ही सिर्फ। It has a feel of its own. उसका अपना ही मज़ा है। I'm done listening to I'm done listening to you. इसमें है टी साइलेंट। लिसनिंग में है टी साइलेंट और लिसनिंग का मतलब होता है सुनना। सुनना लिसनिंग का मतलब होता है लिसन और लिसनिंग है fourth form. I am done listening to you. मैं तुम्हारी ओर नहीं सुन सकता। मैं तुम्हारी ओर नहीं सुन सकता। नेक्स्ट है I wanna sit in the front. I wanna sit in the front. मुझे आगे बैठना है। मुझे आगे बैठना है। फ्रंट कहते हैं आगे को। फ्रंट मानी आगे। और सिट का मतलब होता है बैठना। सिट का क्या मतलब होता है? बैठना। I wanna sit in in the front. मुझे आगे बैठना है। You can not negate it. You can not negate it. Negate का मतलब होता है इनकार करना या मना करना। तुम इससे इनकार नहीं कर सकते। तुम इससे इनकार नहीं कर सकते। ये है एडवांस्ड english का वर्ड, नया नया मतलब जो एडवांस्ड english है उसमें से ये वर्ड है नेगेट। तुम इससे इनकार नहीं कर सकते।
I am bushed. I am bushed. Bushed भी एक न्यू वर्ड है, एडवांस्ड english का वर्ड है। इसका मतलब होता है थका, थकना। मैं थका हुआ हूँ, मैं थका हुआ हूँ। I am bushed. I am bushed. मैं थका हुआ हूँ। नेक्स्ट है I am gonna crash out. I am gonna crash out. मैं सोने जा रहा हूँ, मैं सोने जा रहा हूँ। ये पूरा सेंटेंस एक एडवांस्ड सेंटेंस है। I am gonna crash out. मैं सोने जा रहा हूँ। It's a breeze. It's a breeze. Breeze का मतलब होता है आसान। ब्रीज का मतलब होता है आसान। ये आसान है, ये आसान है। Make up your mind. Make up your mind. आपको फैसला करना है, आपको फैसला करना है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा लेसन। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपसे मिलेंगे अगली नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।